तो नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छे होंगे। तो दोस्तों deshi Murgi और कड़कनाथ में किसमें ज़्यादा फ़ायदा है और दोस्तों आपको कौन सी Murgi पालनी चाहिए जिससे आपको भाई अच्छे से अच्छा मुनाफा मिले। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके मार्केट का चेक करना है कि आपके यहाँ पे मार्केट में भाई देसी का ज़्यादा रेट है या कड़कनाथ का। तो दोस्तों हमारे यहाँ जो मार्केट है भाई यहाँ पे कड़कनाथ का ज़्यादा रेट है, लेकिन हमारे मार्केट में कड़कनाथ नहीं मिलते हैं। दोस्तों आपने मेरे पेट मार्केट वाले ब्लॉग में देखा होगा कि हमारे यहाँ पे जो रहते हैं सिर्फ देसी चूजे मिलते हैं और देसी अंडे मिलते हैं और कड़कनाथ क्रॉस में मिलते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने यहाँ का मार्केट चेक करना है और उसके बाद भाई आपको देखना है कि आपके यहाँ के मार्केट में भाई किस चीज़ की ज़्यादा डिमांड है। अगर कड़कनाथ की ज़्यादा डिमांड है तो दोस्तों आपको कड़कनाथ पालन करना है। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको हिसाब समझाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, एक deshi Murgi आती है लगभग ढाई सौ से तीन सौ रुपये की जो अंडे देने लगती है। और एक दोस्तों एक कड़कनाथ की जो हमें जो चूजे लेके आए हैं दोस्तों हमारे यहाँ मार्केट में काफ़ी ज़्यादा सस्ते मिले थे, लेकिन हमारे जो नॉर्मली मुर्गे मिलते हैं कड़कनाथ के वो हज़ार से बारह सौ रुपये के मिलते हैं। और दोस्तों जो हमारे कड़कनाथ के जो अंडे रहते हैं वो हमारे यहाँ जो जिम वाले बंदे रहते हैं भाई वो एक अंडा सौ रुपये में ख़रीदने को भी तैयार है, लेकिन हमारे यहाँ मिलते नहीं हैं। तो दोस्तों अगर हम deshi Murgi और अगर तीन kadaknathmurgi का दोस्तों मैं अभी आपको बताता हूँ कि अगर आप सिर्फ तीन deshi Murgi और तीन सोनाली Murgi से भाई कितना कमा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों अभी मेरे पास ये तीन देसी मुर्गियाँ हैं और तीन कड़कनाथ के चूजे हैं। दोस्तों अगर ये मुर्गी को भी अगर हम मुर्गी में गिन लें तो मतलब लगभग हमारे पास तीन deshi Murgi और तीन सोनाली Murgi है, मतलब क्या बोलते हैं कड़कनाथ की Murgi है। तो दोस्तों देखिए हमारे यहाँ देसी अंडे का रेट होता है भाई पच्चीस से तीस, इससे ज़्यादा हमारे यहाँ भाई देसी अंडे का रेट नहीं मिलता है। और जो कड़कनाथ का अंडा है उसका रेट हमारे यहाँ पे दोस्तों सौ से एक सौ बीस कड़कनाथ का अंडे का रेट है हमारे यहाँ पर। मिनिमम दोस्तों अस्सी और हाईएस्ट दोस्तों एक सौ बीस। मैं खुद अप, अपने घर के लिए लाया था एक फार्म से, मतलब फार्म नहीं वहाँ पे भाई किसी ने पाल रखे थे तो उसने एक सौ बीस रुपये का दोस्तों मुझे ठंड के दिनों में अंडा दिया। तो दोस्तों आप मिनिमम सौ रुपये तो मान ही सकते हैं कि सौ रुपये कड़कनाथ का अंडा मिलेगा हमको, और जो तीस रुपये है हम देसी का मान लेते हैं। तो दोस्तों हमारी जो देसी मुर्गियाँ और kadaknathmurgiयाँ, kadaknathmurgiयाँ दोस्तों थोड़े कम अंडे देती है, लेकिन देसी मुर्गियाँ ज़्यादा अंडे देती है। तो हम ये मान लेते हैं कि हमारी अगर deshi Murgi बीस अंडे दे रही है पूरे महीने में, तो दोस्तों हमारी तीन मुर्गी से हमने कितने अंडे ले लिए, साठ अंडे, और एक अंडा हमारा तीस रुपये का बिक रहा है, तो साठ इंटू तीस, तो दोस्तों हमारे टोटल हो चुके हैं अट्ठारह सौ रुपये। और दोस्तों अगर उसकी जगह अगर हम kadaknathmurgi का पालन करते हैं और कड़कनाथ के अगर हम अंडे बेचते हैं तो लगभग हमारी एक kadaknathmurgi दस से पंद्रह अंडे देती है। तो दोस्तों अगर हम उसका एवरेज लेके चलें कि हमारी एक Murgi दस अंडे देती है, तो लगभग दोस्तों तीन मुर्गियों ने दस दिन में, मतलब पूरे महीने में अगर इन्होंने दस दस अंडे भी देते तो तीस अंडे हो गए। और दोस्तों तीस अंडों का रेट हमारे यहाँ पे सौ रुपये अंडे के हिसाब से दोस्तों तीन हज़ार रुपये हो गए। और देसी मुर्गी के हमारे यहाँ हो रहे थे कम पैसे हो रहे थे। दोस्तों आप यहाँ सामने देख सकते हैं कि भाई deshi Murgi में हमें कम कमाई है। अगर आपके यहाँ मार्केट में अगर अच्छा कड़कनाथ का अंडे और मांस का जो रेट रहता है अगर आपको हाई मिलता है तो दोस्तों आपको क्या करना है, कड़कनाथ भाई पालन करना है। तो दोस्तों मैं इसलिए अभी कड़कनाथ लेके आया क्योंकि पहले टेस्टिंग करते हैं कि इनकी ब्रीडिंग भी है दोस्तों ये करते हैं कि नहीं। तो अगर ये ब्रीडिंग करते हैं तो दोस्तों इनको अंडों पर बिठाएंगे। और दोस्तों अभी मेरे यहाँ जो देसी मुर्गियाँ देखिए दोस्तों, एक जो लाल वाली Murgi है ये भाई अंडों के ऊपर बैठी है, एक वो वाइट वाली Murgi दोस्तों वो भी अंडों के ऊपर बैठी हुई है, और ये जो ब्लैक वाली Murgi है ये पता नहीं यार बाहर जा नहीं रही है या रास्ता भूल गई है। इसका दोस्तों क्या गणित हुआ है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है कि हमारी ये काली वाली Murgi दोस्तों बाहर क्यों नहीं जा रही है।
तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरी मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। तो मिलते हैं दोस्तों किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।